शैम्पू में बस दो चीज़ आप यूज करोगे, दो चीज़ मिक्स करके अपने बालों में लगा लोगे, आपके बाल का टूटना झरना ख़त्म होगा, आपके बाल लंबे काले घने मजबूत होंगे। सच में बहुत अच्छी रेमेडी है, बहुत अच्छे से वर्क करती है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा इस रेमेडी को। आपके बाल झड़ते हैं बहुत ज़्यादा, आप तरह तरह के चीज़ें यूज करते हो पर फिर भी हेयर फॉल बहुत ज़्यादा होता है, इसके मारे आप कंघी नहीं करते हो, तो आप ना इस रेमेडी को एक बार ज़रूर यूज करके देखिएगा। बहुत अच्छी रेमेडी है, बहुत अच्छे से वर्क करती है। और सबसे अच्छी बात यह है कि आपको एक रुपये भी कहीं खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, बाहर से कुछ खरीद के नहीं लाना पड़ता है, आपके किचन में ही सब कुछ मौजूद है, उसी चीज़ से हम ये रेमेडी बनाने वाले हैं। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसी वीडियो देखने के लिए। और फिर चलिए बिना किसी देरी के चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको चावल लेना है। जो आप घर में चावल यूज करते हो, खाने में चावल यूज करते हो, वो चावल आपको यहाँ पे लेना है। चावल में विटामिन और मिनरल बहुत भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं, जो आपके स्किन के साथ साथ आपके बालों के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है चावल। तो चावल यहाँ पे हमें लेना है दो से तीन चम्मच के करीब। आप अपने लेंथ के अकॉर्डिंग ले सकते हो। यहाँ पे मैंने यहाँ पे दो से तीन चम्मच के करीब चावल डाला है। चावल आपके बालों के लिए बहुत अच्छा होता है, क्योंकि आपके बालों को ना लंबा घना मजबूत करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। तो चावल बहुत बेस्ट रेमेडी माना गया है आपके बाल बालों के लिए, स्किन के लिए तो बेस्ट है ही, साथ में आपके बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है। आपके बाल ड्राई नहीं होते हैं चावल यूज़ करने से। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल में डाल के अच्छे से पहले धो लिया है, क्योंकि कई बार ना धूल मिट्टी बहुत ज़्यादा हो जाता है इस पर, तो उसको हटाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अब इसमें डालें जो पानी आप पीते हो ना, पीने में यूज़ करते हो मिनरल वाटर, वो आपको यहाँ पे बॉईल करके डालना है। तो गर्म पानी आपको यहाँ पे डालना है, डाल के आपको दो घंटे के लिए एकदम से छोड़ देना है। चावल के अंदर जितने भी गुडनेस है ना, सारे इस पानी में आ जाएंगे दो घंटे में, इसलिए हम यहाँ पे हॉट वाटर का यूज़ किया है। इसके बाद दो घंटे बाद आपको क्या करना है, छान लेना है। इसको एक छन्नी में डाल के आपको चावल को अलग कर लेना है और इसके पानी को अलग कर लेना है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे चावल को फेंकना नहीं है। आप ये सोचोगे कि चावल हमारा बेस्ट जाएगा, तो चावल को आपको क्या करना है, पीस के मिक्सी में अच्छे से पीस लेना है। इसको आपको अपने फेस पे यूज़ करना है। अब इसमें जो हमने पानी डाला था उसमें क्या करना है, आपको एलोवेरा जेल लेना है। तो ये मैंने प्लांट का एलोवेरा जेल लिया है। आपके पास कोई टेंशन की बात नहीं है, आपके पास प्लांट का एलोवेरा जेल ना हो तो आप सिंपली मार्केट का एलोवेरा जेल ले सकते हो। यहाँ पे अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा पतले हैं, बालों की ग्रोथ रुक चुकी है, ग्रोथ नहीं हो रही है, तो आप एलोवेरा जेल का यूज करना ही करना है। आपको बहुत अच्छी रेमेडी है, बहुत ही बेस्ट रिजल्ट मिलता है एलोवेरा जेल का। आपके बाल ड्राई हो चुके हैं, आपके बाल झाड़ू जैसे बन चुके हैं, तो आप एलोवेरा जेल का यूज करोगे ही करोगे। आपके बाल में वो शाइन लाएगा, आपके बाल बालों का टूटना कम करेगा, आपके बाल लंबे।
लंबे होना शुरू हो जाएंगे। तो आपको एलोवेरा जेल उसमें डाल देना है, चाहे तो आप ब्लेंड करके मिक्सी में पीस के उसका पेस्ट बना के भी उसमें डाल सकते हो। और यहाँ पे हमने डाला है वो है शैम्पू। तो आप, आपको कोई सा भी जो शैम्पू आपको अच्छा लगे, जो आपका फेवरेट शैम्पू हो, वो शैम्पू आप यहाँ डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे क्लिनिक प्लस डाला है, क्लिनिक प्लस शैम्पू यहाँ पे मैंने ऐड किया। तो एक चम्मच के करीब क्लिनिक प्लस शैम्पू को आपको, आप का जो भी फेवरेट शैम्पू हो आप उसमें ऐड कर लोगे, अच्छे से करोगे मिक्स। कम से कम आपको यहाँ पे पाँच मिनट तक अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब तक ये झाग झाग ना बन जाए तब तक आपको मिक्स करना है। और मिक्स करने के बाद आपको दस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देना है। डायरेक्ट अपने बालों पे यूज नहीं करना है। दस मिनट के लिए आप रेस्ट करने दोगे। रेस्ट करने के बाद आपको क्या करना है, शैम्पू इससे अपने बालों में शैम्पू कर लेना है। शैम्पू करने के बाद आपको क्या करना है, कोई भी तेल नहीं लगाना है। आप ये सोचोगे कि हम तेल लगा ले इसके बाद, तो आपको तेल यूज़ नहीं करना है, ऑयल आपको यूज़ नहीं करना है। आप ऐसा हफ्ते में दो बार करोगे, दो बार में आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट आता है। आपके बाल लंबे हो जाएंगे, आपके बालों का ग्रोथ जो रुका हुआ है वो ग्रोथ होना शुरू हो जाएगा। देखिए, कोई भी रेमेडी ना एक बार यूज करने से आपको फ़र्क देखने को नहीं मिलता है, असर देखने को नहीं मिलता है। कम से कम आप दो चार बार इसको यूज करोगे, कंटिन्यू यूज करोगे, तब आपको रिजल्ट देखने को मिलता है। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।